मैं Josephine miss Hindi online class में क्लास एट के बच्चों का स्वागत करती हूँ। आज हम लोग पढ़ेंगे हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक नवीन पल्लव से पहला पाठ, जिसका शीर्षक है वीणा वादिनी वरदे। इस कविता के कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। पाठ शुरू करने से पहले हम कवि के जीवन के बारे जानकारी लेंगे। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म सन अठारह सौ छियानवे ईस्वी में बंगाल के मेदिनीपुर ज़िले के महिषादल में हुआ था। इनके पिता उत्तर प्रदेश के उन्नाव ज़िले के निवासी थे। निराला बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। कविता के अतिरिक्त इन्होंने उपन्यास, कहानियाँ, निबंध, आलोचना और संस्मरण भी लिखे हैं। इनकी मुख्य रचनाएँ हैं परिमल, गीतिका, तुलसीदास, कुकुरमुता, अर्चना, लिली, स्कूल की बीबी, अप्सरा, अलका, नए पत्ते, आराधना आदि। सन 1961 में इनका देहावसान हो गया। प्रस्तुत कविता में कवि माँ सरस्वती से वर मांग रहा है कि स्वतंत्र ध्वनि और अमरता के मंत्र से भारत को भर दें एवं अंधकार मिटाकर सर्वत्र प्रकाश ही प्रकाश कर दें। पहला पद, कविता की पंक्तियाँ हैं। वरदे वीणा वादिनी वरदे, वरदे वीणा वादिनी वरदे, प्रिय स्वतंत्र रव, अमृत मंत्र नौ, भारत में भर दे। प्रस्तुत पद में वीणा वादिनी का अर्थ है वीणा बजाने वाली, अर्थात माँ सरस्वती। रव का अर्थ है ध्वनि। अमृत मंत्र का अर्थ है अमरता भरने वाला मंत्र, नौ है नया। प्रस्तुत पंक्ति में विद्या की देवी माँ सरस्वती से वरदान की कामना करते हुए कहते हैं कि हम सभी देशवासियों को ज्ञान की ऐसी शक्ति दे कि हम अपने स्वतंत्र विचार को प्रकट कर मानव कल्याण में अपनी शिक्षा रूपी स्वतंत्रता को काम में ला सके। हमारे अंतर मन में ऐसी ज्ञान की शक्ति भर जो देशवासियों के काम आ सके। अब अगली पंक्तियाँ हैं।
काठ अंध उर के बंधन स्तर, बहा जननी ज्योतिर्मय निर्झर, कलुष वेद तम हर प्रकाश भर, जगमग जग कर दे। प्रस्तुत पद में अंध उर का अर्थ है अज्ञानपूर्ण हृदय, जननी है माँ, ज्योतिर्मय है प्रकाश युक्त, निर्झर है झरना, कलुष है पाप, तम है अंधकार, हर है हरण कर लेना। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहता है कि हमारे मन में या हृदय में जो भी द्वेष या घृणा की भावना है, हे देवी माँ, उसे प्रकाशमय कर निर्मल झरना की तरह बहा दे। हमारे मन में जो दोष है, पाप है, अंधकार है, उसे विद्या अर्थात ज्ञान की ज्योति से प्रकाशमय कर देश को उजियाला से भर दे। अब अगली पंक्तियाँ हैं। नौ गति नौ लय ताल छंद नौ, नवल कंठ नौ जलद मंद्र रव, नौ नभ के नौ बिहग वृंद को, नौ पर नौ स्वर दे, वरदे वीणा वादिनी वरदे। प्रस्तुत पद में आए कठिन शब्द हैं जलद बादल, मंद्र गंभीर, नभ आकाश, विहग वृंद पक्षियों का समूह, पर पंख। प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहता है कि देश में नई चेतना, नई लहर एवं नई सुर ताल, नवीन एवं गंभीर बादलों की आवाज़ के बीच नई आकाश एवं देश पर नई स्वच्छंद पक्षियों के झुंड को नए पंख एवं नई चेतना और नवीन स्वर से भर दे। हे ज्ञान की देवी, देश को, हम सबों को ऐसा वर दे कि हम स्वच्छंद विचरण कर सके। तो इस कविता से यह प्रेरणा मिलती है कि हमें अंधकार से प्रकाश की ओर चलने की कामना करनी चाहिए। आज के लिए इतना ही। बच्चों, कविता की पंक्तियाँ याद कर लिखने का अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद। घर पर रहें, सुरक्षित रहें।